Hello friends, welcome back to my channel. और अगर आप भी चाहते हैं फ्रेंड्स हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बाल तो यूज़ करें ये hair mask. इस hair mask को बनाने के लिए आपको चाहिए curry leaves. जी हाँ, वही curry leaves जिनका यूज़ हम अपने खाने में तड़का लगाने में करते हैं, जिससे हमारा खाना टेस्टी होता है। यही curry leaves फ्रेंड्स हमारे बालों की हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस hair mask को कैसे बनाना है। और अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस hair mask को बनाने के लिए आपको चाहिए curry leaves, जिन्हें आप अच्छे से वॉश कर लें। फ्रेंड्स, करी पत्ता में प्रोटीन, बीटा कैरोटीन जैसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो बालों को Long और स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करते हैं। अब आप इसका एक पेस्ट रेडी करें, यानी कि इनको ग्राइंड कर लें, जिससे कि इसका एक पेस्ट बन जाए। सेकंड स्टेप के लिए आपको चाहिए एक अनियन, उसको आप काट कर ग्राइंड कर लें और फिर उसका जूस निकाल लें। अब जो करी पत्ता का पेस्ट है आप उसमें onion juice को मिक्स कर दें। इसको अपने बालों पर अप्लाई करने से पहले अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लें, जिससे ये Mask अप्लाई करने में आपके बाल टूटे ना। अब इसे अपने बालों में अच्छे से लगा लें। अब जानते हैं कि इस hair mask के आपके बालों के लिए क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। Curry leaves और onion juice एक बेहतर कॉम्बिनेशन है प्री मेच्योर ग्रे हेयर की प्रॉब्लम को दूर करने का। इसका यूज़ करने से आपके बालों का नेचुरल कलर वापस आ सकता है। साथ ही करी पत्ते में होती हैं एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़, जिससे आपकी डैंड्रफ की प्रॉब्लम दूर होती है। और इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं जो HairFall को कंट्रोल करती हैं। इसमें जो हमने onion juice यूज़ किया है उससे भी बालों का टूटना कम होता है, क्योंकि अनियन में भी होती हैं एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़, जिससे डैंड्रफ की प्रॉब्लम दूर होती है। साथ ही अनियन में सल्फर काफ़ी होता है जो टूटते और पतले बालों के लिए काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। ये hair mask आपके बालों में शाइन ऐड करता है, आपकी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है और अगर आप इसका रेगुलर यूज़ करते हैं तो इससे आपको मिलेंगे लंबे, घने और मजबूत बाल। इस hair mask को अपने बालों में, अ, 30 से 45 मिनट के लिए लगा रहने दें। इसके बाद आप किसी माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को धो दें, या फिर आप जो भी शैम्पू यूज़ करते हैं उसका यूज़ आप अपने बालों को वॉश करने के लिए कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका यूज़ करके आपको मिलेंगे अपने बालों के लिए गजब के रिजल्ट्स।
आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को Subscribe करना है, बेल आइकन को भी प्रेस करना है, जिससे कि आप कोई वीडियो मिस ना करें। वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।